Welcome to Vijaypath Education Palampur. आज पूरे हिमाचल में HP set का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया, तो उसकी पेपर 1 की आंसर की मैंने ऑलरेडी आपको प्रोवाइड करवा दी है। उसका DI का जो पोर्शन हमारा पेंडिंग बचा था उसको अब हम डिस्कस करेंगे। सो सीरीज बी में मैं यहाँ पे इसको कवर अप कर रहा हूँ, बाकी आप अपनी सीरीज के अकॉर्डिंग इसको चेक कर सकते हैं क्वेश्चंस को। तो काफ़ी ईजी लेवल की DI जो है वो पूछी गई थी, बट उतना टाइम नहीं था इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। पेपर सिर्फ 1 घंटे का है, थोड़ा लेंथी पेपर होता है और काफ़ी ज़्यादा उसमें चीज़ें हार्ड लेवल की भी पूछी जाती हैं। DI बिल्कुल सिंपल से सिंपल लैंग्वेज की यहाँ पे पूछी गई थी और DI ये रिपीटेड थी UGC NET 2011 के पेपर में सेम DI का कॉन्सेप्ट ये आपसे पूछा गया था। तो वही 10-12 सालों के बाद ये फिर से जो है वो HP set में रिपीट कर दी। बिल्कुल आसान सी DI पूछी थी, बट टाइम मैनेजमेंट प्रॉपर ढंग से ना हो पाने के कारण जो है वो DI ज़्यादातर बच्चों से सॉल्व नहीं हो पाई। तो आइए अब हम इसको सॉल्व करते हैं, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि कितनी आसान सी जो है ये पूछी गई थी। सो ये हमारे पास एक डिटेल दी गई थी जिसमें फसलों का क्षेत्रफल था, मुख्य फसलें बताई गई थी जिसमें फ्रूट, वेजिटेबल, फ्लावर है और ईयर बताए गए थे 2005 से लेके 2010 तक, और कुल बागवानी क्षेत्र इसमें दर्शाया गया था। तो हिंदी में ही मैं इसको यहाँ पे बता रहा हूँ, आप इंग्लिश में इसको वन बाय वन साथ में कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन 36 इसमें बताया गया कि किन 2 वर्षों में कुल बागवानी के तहत क्षेत्र में वृद्धि की उच्चतम दर दर्ज की गई है। यहाँ पे ज्यादा कैलकुलेशन आपको नहीं करनी थी। देखिए यहाँ पे ऑप्शन के थ्रू आप चेक करेंगे कि किन 2 सालों में, ऐसे कौन से 2 साल हैं जहां पे वृद्धि जो है वो ज्यादा हुई है, लेकिन किस एरिया में, कुल बागवानी क्षेत्र। ये जो कुल बागवानी वाला क्षेत्र है ये 187 से लेके 209 तक, यहाँ पे आपको बताना था कि सबसे ज्यादा वृद्धि जो है वो कौन से 2 सालों में हुई है। सो यहाँ पे आप देखिए सबसे पहले 2005 2006 की बात की जा रही है। ऑप्शन ए को अगर मैं यहाँ पे टिक करूँ 2005 2006, तो 2005 की में कितनी है, 185। अब मैं यहाँ पे बता ही नहीं सकता कि ये वृद्धि है या कमी है, क्योंकि ये इनिशियल वैल्यू हो सकता है इससे पिछले की वैल्यू 2004 से लेके 2005 की वैल्यू हो सकता है 180 हो, ऐसा मैं मान के चला हूँ। तब तो मेरे को पता है कि वृद्धि हो रही है कितनी, 7 की। लेकिन हो सकता है यहाँ पे वैल्यू 190 हो, ऐसा भी तो हो सकता है कि वैल्यू 190 हो। तो 190 से मैं 187 पे आ गया, इसका मतलब -3 हो रहा है, तो वृद्धि तो हो नहीं रही है। इसलिए इनिशियल वैल्यू को मैं काउंट नहीं करता हूं, क्योंकि मेरे को 2005 2006 से पहले का पता नहीं है, मेरे को ये नहीं पता चल पाएगा कि वृद्धि हुई या कमी हुई, क्योंकि इनिशियल वैल्यू सिर्फ दी गई, उससे पिछली की वैल्यू नहीं दी गई है। हम कंपेयर के कहां से करेंगे। सेकंड ऑप्शन था 2006 और 7, तो आप यहाँ पे इसको चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जो है वो 1994 से 202, तो 6 और 2 8 की वृद्धि हुई टोटल इस ईयर में। फिर यहाँ पे 5 की वृद्धि हुई और यहाँ पे जो है वो 2 की वृद्धि हुई। सिर्फ गैप आपको चेक करना था, ओनली एंड ओनली गैप। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो हाईएस्ट वृद्धि वाला रेट है वो है 8 और 5, यानी कि 8 सबसे ज्यादा हाईएस्ट रेट है और 5 जो है वो उससे कम है। तो 2 सालों की आपको बतानी थी, तो 2 साल 8 में कौन सा आ रहा है, 2006 और 7 आ रहा है, और 5 वाले में कौन आ रहा है, 7 और 8 आ रहा है। तो ऑप्शन डी जो था वो इसका राइट आंसर था। बस इतना सा आपका ये क्वेश्चन था, सिंपल सा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें 37 था, आपको बताना था कुल बागवानी क्षेत्र में फूल, सब्जियां और फलों के अंतर्गत क्षेत्र का हिस्सा कितना है। देखिए कुल बागवानी क्षेत्र आपको बताना है, मैं इसको रब कर देता हूं। अगर आपका फिर भी कोई डाउट रहता तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, आपके डाउट को पूरा यहाँ पे क्लियर कर दिया जाएगा। यहाँ पे जो 37 क्वेश्चन है इसमें पूछा गया कुल बागवानी क्षेत्र में फूलों, सब्जियों और फलों के अंतर्गत क्षेत्र का हिस्सा हमें बताना है। जो फूल, सब्जियां और फल है इसी वे में हमें लिखना है और इनका हिस्सा जो है वो, इनकी रेशो जो है वो हमें बतानी है। देखिए फूल टोटल हैं कितने, फूल कितने टोटल, तो यहां से आप इनको ऐड करो, कितने हैं 1 और 1 2, 2 2 और 2 4, 2 6 और 2 8, तो फूल कितने आगे, 8 आगे। इस रेशो इसी तरीके से लिखनी है। फूल हमने लिख लिए, अब हम लिखेंगे सब्जियों को। तो सब्जियां कितनी है आप सभी को ऐड करेंगे, आप सभी को ऐड करेंगे तो 72, 75, 78, 79, 79 आप सभी को ऐड करेंगे तो फर्स्टली 72 प्लस 75 प्लस 78 फिर प्लस 79 प्लस 79, ये आपका बनेगा 383। तो ये आ गई सब्जियों की रेशो 383, क्योंकि हिस्सा हमें बताना है तो रेशो फाइंड आउट करनी है सिंपल सी। और उसके बाद आएंगे फल, तो फलों को भी आप क्या करो, काउंट कर लो, क्योंकि टोटल हमें किसी एक पर्टिकुलर ईयर की बात नहीं बताई गई है, तो हम सभी को ऐड करेंगे। ये आ जाएगा 53, then 56, फिर 58 है, 61 है, 63 है, तो ये हमारा आ जाएगा 291। अब रेशो में कट करना है तो 8 के टेबल से ये सारी वैल्यूज कट जाएंगी। 8 से कट जाएगा 1 टाइम, फिर जो आपके पास 383 है ये डिवाइड करेंगे 8 से, तो ये भी हमारा कंप्लीट कट जाएगा। सो इसको जब हम कटिंग करेंगे तो इसमें आपका आंसर जो है वो यहाँ पे तो नहीं बन रहा है। तो इसमें आप फर्स्टली क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हम मिस्टेक क्या कर रहे हैं, कुल बागवानी क्षेत्र को भी इंक्लूड करना। यहाँ तक तो आपका आंसर जो है वो सही है, 8, 383 एंड 291, यहाँ तक हमने टोटल कर लिया। बट हमें जो इसका हिस्सा निकालना है वो कुल बागवानी क्षेत्र से निकालना है, तो हम इसको भी ऐड करेंगे और यहाँ से हम इसकी परसेंटेज को कैलकुलेट करेंगे। तो फर्स्टली हम इसको ऐड ऑन करते हैं, 187 plus 194 plus 202 then 207 then 209, तो ये हमारा बना 999। 999 को हम ये बोल सकते हैं कि ऑलमोस्ट 1000 के आसपास है। तो इस 8 को हम 1000 में काउंट करेंगे, यानी कि 8 कितना हिस्सा है उस 1000 का। तो उस चीज को जब हम कैलकुलेट करेंगे तो फर्स्टली 8 के लिए जो वैल्यू बनेगी वो बनेगी 8 डिवाइड बाय 1000 इंटू 100। तो ये 00 से 00, 8 बाय 10 यानी कि 0.8 ये बनेगा। Then हम निकालेंगे 38 एंड 3, इसके लिए जब निकालेंगे 1000 इंटू 100 तो 00 से 00 ये आपका बन जाएगा 38.3 एंड सेकंड जो थर्ड है हमारा 291, तो 291 डिवाइड बाय 1000 इंटू 100 ये बनेगा 29.1। तो ये जो हिस्सा हमने निकाला है कुल बागवानी से निकाला है। फूल टोटल कितने हैं 8, सब्जियां कितनी है 383, फल कितने 291, लेकिन निकालना कहाँ से, बागवानी क्षेत्र से। टोटल बागवानी क्षेत्र जो 1999, मैंने उसको एज्यूम करके 1000 के नियर अबाउट मान लिया ताकि कटिंग में आसानी हो। तो 1000 से हम उसका हिस्सा निकालेंगे कि 1000 में से जो फूल है टोटल 8, तो कितना हिस्सा है उसका, तो 0.8 हिस्सा है। ये 38.3 है, ये 29.1 है। तो अगर इसको मैं अप्रोक्सीमेटली मान के चलूं तो 0.8 जो है, ये जो 0.8 है ये मेरा ऑलमोस्ट 1 के इक्वल है। 38.3 को मैं 38 मान सकता हूं और 29.1 को 29 या 30 मान सकता हूं। तो 138 एंड 30 ऑप्शन फर्स्ट जो है वो इसके साथ मैच हो रहा है। तो सीक्वेंस आपको इसी तरीके से लिखनी है क्योंकि बाकी ऑप्शंस में भी आपके सेम है, 1 फिर 38 और 30, लेकिन पहले फूलों की, फिर सब्जियों की, फिर फलों की। तो आपका जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है 138 एंड 30, ये आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो कि 38 क्वेश्चन हमसे पूछा गया था। 2005-6 से 2009-10 के दौरान किसके क्षेत्र में वृद्धि की उच्चतम दर जो है वो हुई है, दर्ज हुई, तो वो हमें बताना सबसे हाईएस्ट रेट जो है वो किस चीज का हुआ, फल, सब्जियां, फूल या फिर कुल बागवानी। तो इसमें अगर हम देखें तो फर्स्टली 2005 से 2006 तक हमें जो है वो देखना है। सबसे पहले फल के लिए काउंट करते हैं, 2005 से लेके हमें जाना है 2010 तक। फाइनल माइनस इनिशियल वैल्यू का फॉर्मूला इसमें लगाया जाएगा। सबसे पहले हम कर रहे हैं फलों के लिए, तो फल देखिए, फल स्टार्टिंग में कितने थे, 53 थे और एंड में कितने हो गए, 63 हो गए। तो आपको फॉर्मूला तो पता है, 63 में से आपके 53 जाएंगे और नीचे आएगी इनिशियल वैल्यू 53 इंटू 100। जैसे जिस तरीके से CPSP का फॉर्मूला लगता है बस वही लाभ हानि का फॉर्मूला लगाया गया है। इसमें कितने परसेंट जो है वो वृद्धि हुई है, यानी कि 53 से लेके जब मैं 63 तक पहुंचा तो कितने परसेंट जो है वो वृद्धि हुई है। तो यहाँ पे मेरे पास जब मैं इसको कैलकुलेट करूंगा, 63 में से ये जब ये चले जाएंगे तो मेरे पास ये बचा 10/53 एंड मल्टीप्लाई बाय 100। सो ये मेरे पास बना 1000, 1000 को 53 से डिवाइड करूंगा तो ये मेरा बन रहा है 18 पॉइंट समथिंग। तो फलों के केस में तो 18% आ रही है, ठीक है, 18% आ रही है। नेक्स्ट अब मैं सब्जियों के लिए एक बार काउंट करता हूँ, सब्जियों को भी एक बार चेक कर लेता हूँ कि कितनी वृद्धि जो है वो इसमें हो रही है। तो सब्जियां जो हैं वो इसमें 72 से 72 थी 2005-6 में और अब सब्जियां जो है वो 79 हो गई हैं 2009 से 10 में। तो फिर से फाइनल माइनस इनिशियल वैल्यू करेंगे, नीचे इनिशियल आएगी मल्टीप्लाई बाय 100 आएगा। तो 79 में से 72 हमारे चले गए तो 7 आए, 7 को 100 से करेंगे 700 डिवाइड बाय 72, तो 700 को जब 72 से डिवाइड करेंगे तो 9.72 आएगा अप्रोक्सीमेटली। मैं इसको 10% यहाँ पे जर्नल लिख लेता हूँ। नेक्स्ट फूलों के लिए कैलकुलेट करेंगे कि कितने परसेंट वृद्धि जो है वो फूलों के लिए हो रही है। तो स्टार्टिंग के ईयर में फूल जो थे वो एक थे, एक था और लास्ट में जो है वो दो है, यानी कि डबल है। तो आपको पता चल रहा है 100% हो रहा है, तो डायरेक्ट यहीं से हमारा आंसर निकल आएगा। फाइनल वैल्यू 2 माइनस के 1 divide by initial multiply by 100, तो ये आपका 1/1 आएगा इंटू 100, यानी कि यहाँ पे 100% बढ़ोतरी हो रही है फूल में, 100% वृद्धि हो रही। तो कुल बागवानी को तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि प्रतिशत मैक्सिमम कहाँ तक होती है, 100 तक। अगर बागवानी को भी अगर एक बार हम चेक कर लें तो बागवानी 2005-6 में 187 है और फाइनल जो है वो 209 है। तो जिस तरीके से हम फॉर्मूले से इसको कैलकुलेट कर रहे हैं उससे हम कैलकुलेट करते हैं। फाइनल Minus initial value divide by initial and multiply by 100। तो 209 में से हमारा 187 चला जाएगा, तो ये आ जाएगा 22 बाय 187 मल्टीप्लाई बाय 100। तो 22 को जब 100 से करेंगे तो 2200 आ जाएगा और डिवाइड करेंगे इसको 187 से तो 11.74 आएगा, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 12% की बढ़ोतरी हो रही है। तो फूल में तो देखने से ही पता चल जा रहा था कि एक था और एक का क्या हो गया, डबल हो गया, यानी कि यहाँ पे 100% वृद्धि जो है वो हो रही है, इसलिए इसका ऑप्शन सी जो था वो बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे रहना था। 36 का डी ऑप्शन, 37 का ए एंड 38 का सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, एक बार उसको देख लेते हैं। 39 में क्या बताया गया, इसमें पूछा गया था उस बागवानी फसल का पता लगाइए जिसने 2005-6 से 2009-10 तक लगभग 10% की वृद्धि दर्ज की हो। तो देखिए अभी हमने वृद्धि निकाली थी, ठीक है, और सेम ईयर बताया गया, इसलिए कैलकुलेशन को दोबारा करने की जरूरत नहीं है। 2005-6 से लेके 9-10 तक, 2005-6 से लेके 9-10 तक आपको बताना है 10% की वृद्धि किसने की। तो अभी हमने क्या निकाला, 10% की वृद्धि किसकी हुई है, सब्जियों की हुई है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो है वो डायरेक्ट आंसर है, हमें दोबारा से कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट इसका डीआई का लास्ट क्वेश्चन था, 2007-8 में कुल बागवानी क्षेत्र में फलों, सब्जियों और फूलों के क्षेत्र का हिस्सा कितना रहा है। फलों, सब्जियों और फूलों के क्षेत्र का हिस्सा कितना रहा है। तो इस चीज को अब हम सॉल्व करेंगे। इसमें जो हमारे पास चार्ट दिया गया है इसी चार्ट का हम यूज करेंगे। इसमें हमें बताया गया 2007-8 की आपने लाइन को कंसीडर करना है, ये वाली जो लाइन है इसको आपने कंसीडर कर लिया 2007 से 2008। कुल बागवानी क्षेत्र आगे 202, इसमें फल, सब्जियां और फूल का हिस्सा कितना है ये हमें बताना है। तो आपको इस केस में परसेंटेज की तरह इसको फॉर्मेट करना है। आपको ये बताना है यहाँ पे कि 2007-8 में कुल बागवानी क्षेत्र में कितने प्रतिशत हिस्सा जो है वो फलों, सब्जियों और फूलों का है। तो यहाँ पे फल जो है वो है 58 प्लस 78 आपकी वेजिटेबल एंड 2 जो है वो आपके फ्लावर आ गए। इस एरिया में से यानी कि 202 में से आपके जो फ्रूट, वेजिटेबल और फ्लावर हैं सबको आप ऐड करें, 58, 78 एंड 2, उसी पर्टिकुलर ईयर के लिए करना है जो हमें बताया गया 2007 से 2008। तो 78 एंड 2 80, 82 एंड 58 हमारे हो जाएंगे यहाँ पे 138। तो जैसे पास फेल का क्वेश्चन होता है वैसे ही 202 में से हमारे 138 मार्क्स आए और इसकी हमें परसेंटेज निकालनी है, ठीक है। उसी तरीके से जैसे 10th में 700 का पेपर होता है, 700 में से 500 आए तो कितनी परसेंटेज हुई, वैसे ही 202 का एरिया है उसमें 202 में से 138 के ऊपर हमने फ्रूट, वेजिटेबल और फ्लावर लगाए हैं, तो उसकी परसेंटेज हमें बतानी है। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारा 68.31 के अराउंड आएगा, ऑलमोस्ट 68.31, यानी कि मैं इसको जो है वो ऑलमोस्ट 68 या 69 लिख सकता हूँ। सो इसमें ऑप्शन 68 को एक बार चेक करते हैं। हाँ, ऑप्शन नंबर बी इसमें 68 दिया गया था, इसलिए ये इसका जो है वो बिल्कुल राइट आंसर होगा। तो ये सारे जितने क्वेश्चन थे डीआई के टोटल 5 क्वेश्चन मैंने आपको डिटेल के साथ सॉल्यूशन के साथ करवा दिए। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रहता है तो कमेंट आप ज़रूर करें। काफ़ी अच्छी डीआई पूछी गई थी, इजी लेवल की भी थी और थोड़ा कैलकुलेशन का पार्ट भी था, लेकिन टाइम को उस तरीके से हम कई बार मैनेज नहीं कर पाते हैं, तो उस वजह से हमारी डीआई जो है वो मिस हो जाती है। तो I hope आपको ये जिस तरीके से सॉल्यूशन कराया वो अच्छा लगा, आपको समझ में आया। कमेंट आप ज़रूर कीजिए एंड वीडियो को लाइक शेयर आप ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर करें। Thank you so much.